हम जो चर्चा कर रहे हैं और जो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं वो उसी ईरान इजरायल संघर्ष की जो तस्वीरें हैं, जहाँ पर ईरान ने 300 से अधिक ड्रोन्स और मिसाइल से इजरायल पर हमला बोल दिया है। और उस पर हम चर्चा कर रहे हैं कि क्या यहाँ से तनाव आगे बढ़ेगा, क्योंकि ईरान की तरफ से यह वार है, क्या पलटवार इजरायल की तरफ से होगा? और एक बार अगर इस क्रम की शुरुआत हो गई तो वो दो देशों के बीच एक युद्ध, एक कन्वेंशनल युद्ध ही रहेगा। जनरल प्रसाद, इस समय इजरायल ने जो शुरुआत की थी गाजा पट्टी में, जिसके जरिए वो चाह रहा था कि उसके जो लोग हॉस्टेज लिए गए, जिन्हें लेकर हमास के आतंकी चले गए और आज तक उनका आता पता नहीं है, उन्हें वापस ला पाएगा और हमास का अंत कर पाएगा। इजरायल कहता है यह अंतिम चरण में है, लड़ाई पूर्ण नहीं हुई है। तो जब तक वो लड़ाई पूरी नहीं होती है, आपको लगता है इजरायल एंगेज करेगा बड़े स्तर पर ईरान से?
देखिए, ये कहना बड़ा कठिन है कि कब एंगेज करेगा, लेकिन ये बात हमको सबको समझ लेनी चाहिए कि ईरान के पास, इजराइल के पास एक लाइसेंस है आज कि उसको रिटेलिएट करने का। The the initiative is now with Israel, क्योंकि अगर वो पहले जाता तो लोग कहते थे इजराइल ने हमला कर दिया ईरान के ऊपर, लेकिन उसने अभी वेट किया है। उसने जब हमला, जिस तरह से जब हमास ने हमला किया उस सात अक्टूबर को, उसकी रिप्रेजल में इन्होंने हमला किया, उसके बाद आज ईरान ने हमला किया, इसका रिप्रेजल वो करेंगे, कब करेंगे, कैसे करेंगे। लेकिन ज़रूरी बात देखने की ये है कि उनको किस तरह का अटैक करेंगे, क्या वो न्यूक्लियर वेपन चलाएँगे, कि उनके टारगेट किस प्रकार के होंगे। जिसमें दो बातें मैं कहना चाहता हूं। सबसे बड़ी पुरानी हिस्टोरिकल जो लड़ाई है ईरान और इजराइल के बीच में, वो है not to allow Iran to develop a nuclear weapon. हालाँकि इसमें काफी हद तक ईरान तरक्की कर चुका है। तो मेरा मानना यह है कि पॉसिबली जो नंबर वन टारगेट होगा, जो उनकी न्यूक्लियर फैसिलिटी जिसके बारे में इजराइल को पूरा ज्ञान है, उस पर कुछ ना कुछ हमला हो सकता है, उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए, उस प्रोजेक्ट को रिटार्ड करने के लिए। दूसरा जो बड़ा इमीडिएट मुझे लग रहा है जो हो सकता है, इजराइल के पास इस समय इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बॉम्ब्स हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बॉम्ब वो होते हैं जिनका अगर इस्तेमाल किया जाए तो शायद ह्यूमन बींग्स को या बिल्डिंग्स को इतना नुकसान नहीं होता, बल्कि जितनी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होती हैं, जितनी इलेक्ट्रॉनिक से काम करती हैं, वो सब रद्द हो जाती हैं। और कहने में ये आता है कि Iran will be turn into a stone age अगर इस तरह से वेपन इस्तेमाल किए। तो आपके सवाल का बेसिक जवाब यह है, yes I think Israel will retaliate. उनके पास लाइसेंस है to retaliate because they're only replying to it. उनको उत्साह किया गया है। अभी तक वो हुतीस के जरिए लड़ रहे थे और टेररिस्ट के जरिए लड़ रहे थे, लेकिन वो डायरेक्ट आ गए हैं तो इसका डायरेक्ट रिस्पांस मिलेगा। कब मिलेगा, किस हालत में मिलेगा, कहना मुश्किल है। लेकिन इसका इफेक्ट, जैसे हमारे फॉरेन मिनिस्टर भी कह रहे थे, इसका इफेक्ट ऑयल पर पड़ने वाला है। कल से आप देखिएगा ऑयल की प्राइसेस में रिवीजन हो सकती हैं। तो मैं समझता हूं कि it's a very, और अगली बात यह है कि हमारे इंडिया के रिलेशन ईरान के साथ भी अच्छे हैं, इंडिया के रिलेशन शायद इजराइल के साथ भी अच्छे हैं, तो हमें इस गेम में बड़े ध्यान से चलना पड़ेगा। वही बात शायद फॉरेन मिनिस्टर भी कह रहे थे आज। तो मैं मानता हूं कि it's a very critical situation. ये एस्केलेट हो गई तो पूरे वेस्ट एशिया में बड़ा खतरनाक खतरा पैदा हो जाएगा। हालांकि यूक्रेन और रशिया की लड़ाई में हो रहा है, लेकिन I think sagacity would be कि इसको न बढ़ाया जाए, लेकिन होना मुश्किल है क्योंकि मुझे लगता है कि एक ना एक तो इसका कोई एक्शन इजराइल अवश्य लेगा, चाहे इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रॉय करके, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिस्ट्रॉय करके या और किसी और तरह से फिर।
जी इजराइल अवश्य लेगा और ईरान की तरफ से भी ऐसा नहीं है कि कोई वैसी बात की जा रही है। वो भले ये कहता है कि हमारा बदला पूरा हो गया है जनरल वेस्टन, लेकिन साथ में अमेरिका को भी कह देता है कि दखल दोगे तो तुम पर भी आक्रमण हमारा हो जाएगा। अगर हम आतंकियों की तरफ से आक्रमण देखें तो अमेरिकी फोर्सेस को टारगेट बनाया ही गया है, फिर तो एस्केलेशन और ज्यादा लिखा है।
बिल्कुल श्वेता, देखिए आज की तारीख में ईरान किसी भी हालात में अमेरिका फोर्सेस के ऊपर अब डायरेक्ट अटैक नहीं करना चाहेगा, क्योंकि उसको उसका परिणाम पता है, क्योंकि अमेरिका प्रेसिडेंट बाइडेन ने घोषित कर दिया है कि वो ऑफेंसिव स्ट्रेटेजी में शामिल नहीं होगा। और अगर ईरान ने गलती से कोई अटैक कर दिया वहां पर, देखिए पर्शियन गल्फ में, रेड सी में अमेरिकन फ्लीट्स शिपिंग का काफी भारी तादाद में है, अगर गलती से उन्होंने इनके ऊपर फायर कर दिया या किसी भी बेस में, इराकी या सीरिया बेस में अगर अमेरिकन ट्रुप्स के ऊपर फायर किया तो ये और विस्तार से बढ़ेगी। और अभी मैं बोलूंगा ये मल्टी डायरेक्शनल और मल्टी फोर्स लेवल का ये अटैक जाएगा, जिसमें काफी एलाई शामिल हो जाएंगे, यूके है, यूएस है, फ्रांस है, तो ये तो फिर एक अलग ही परिणाम ले लेगा। ईरान बिल्कुल चाहेगा कि ये अभी लोकली लिमिटेड रहे between Iran and between Israel. Israel भी चाहेगा। अब देखिए एक और सवाल उठता है जो अभी आपने उठाया, क्या ये इजराइल इतने फ्रंट्स पे लड़ाई लड़ सकता है? मेरे को लगता है लड़ सकता है। कारण ये देखिए, एक वॉर है ग्राउंड फोर्स लेवल पे। ग्राउंड फोर्स लेवल में आज की तारीख में जो वॉर है वो गाजा में रिस्ट्रिक्टेड है और अभी रफा में वो जाना है, उन्होंने अटैक करना है, और साथ ही उन्होंने ये हिजबुल्लाह के साथ नदर्न इसराइल को कंटेन करके रखा है। तो ग्राउंड फोर्सेस की लड़ाई आज मेरे को लगता है वो इजरायली के एडवांटेज में है, अनलाइक रशिया यूक्रेन वॉर जहां पर ग्राउंड फोर्सेस की कमी पड़ रही है। अभी आइए एयर स्पेस में। एयर स्पेस में अब जो लड़ाई चल रही है वो स्ट्रेटेजिक मिसाइल्स और ये ड्रोन्स की चल रही है। उसमें आज की तारीख में प्रिसीशन ओरिएंटेड मिसाइल्स और ड्रोन्स वो बेटर कैपेबिलिटी है इजराइल के पास, number one. Number two, air defence system Israel का बेटर है और ईरान का जो एयर डिफेंस सिस्टम है इतना काबिलियत वाला नहीं है, क्योंकि उसमें रशिया का S three hundred air defence system है जो रूस और यूक्रेन लड़ाई में इतनी उसकी क्षमता नहीं रही है, तो उसमें भी उनको एडवांटेज है।
जी।
और दूसरा नेवल फ्लीट में अगर देखा जाए, इजराइल का जो वेस्टर्न कोस्ट है, मेडिटेरियन पूरा वो बिल्कुल सुरक्षित है।
जी।
और जहां तक रेड सी का सवाल है और पर्शियन गल्फ में उनका ऑपरेशंस कम है, लेकिन रेड सी और पर्शियन गल्फ में अमेरिकन फोर्सेस, यूएस ये यूके फोर्सेस डिप्लॉयड हैं। तो आज की तारीख में सारा पलड़ा एक्चुअली भारी है इजराइल का, और अगर इसमें एलाइड शामिल हो जाते हैं तो ईरान की तो हालत काफी गंभीर हो जाएगी। तो
क्या इजराइल सही टाइम का इंतजार करेगा अटैक करने के लिए?
नहीं, बिल्कुल श्वेता जी, ऐसा है कि जैसा कि पहले जनरल शंकर ने बताया कि अटैक हो गया, इसराइल के पास आज लाइसेंस है। अब एक चीज है यहाँ पर, यहाँ पर इसराइल का डायरेक्ट सीमा नहीं है ईरान के साथ, तकरीबन मिनिमम जॉर्डन और सीरिया को मिला के लगाएं तो 1000 किलोमीटर तो कम से कम पड़ता है। तो यहाँ ग्राउंड की लड़ाई नहीं होगी, लड़ाई होगी मिसाइल्स की, रॉकेट्स की, इन चीजों की लड़ाई होगी, एयरफोर्स के द्वारा लड़ाई होगी, यानी कि दूर से ही टारगेट बर्बाद किए जाएंगे और एक दूर से बैठ के लड़ाई होगी, तो ये लड़ाई अलग टाइप की हो जाती है। इसराइल डेफिनेटली देखेगा क्या अटैक करूं, किस प्रकार अटैक करूं। दो चीजें यहां निकल के आती, एक तो क्योंकि उन्होंने सारे अटैक नाकाम कर दिए हैं, सफल नहीं हुआ, तो यहाँ एक उनका ग्राउंड है कि शायद अटैक ना करें, दुनिया प्रेशर डाल रही है इसराइल के ऊपर, आप अटैक मत करो, रिटेलिएट मत करो। ईरान ने भी कह दिया मैंने अपना करना था कर लिया, उसने अपना जनता को खुश करने के लिए कर लिया। तो लेकिन नेतन्याहू की जो सोच है वो आज अपनी जनता को क्या वो जवाब दे पाएंगे कि इसराइल ईरान का अटैक आया और मेरी पॉलिटिकल पोजीशन पहले कमजोर है तो क्या मैं हमला ना करूं। लेकिन दुनिया इस समय में ये चाहेगी, क्योंकि इकॉनमी दुनिया की पहली बहुत डाउन है, ऑयल प्राइसेस बढ़ रहे हैं, वो नहीं चाहेंगे कि हमला ज्यादा बढ़े, और खास तौर से जब ईरान के हमले पूरी तरह से नाकाम हो गए और किसी प्रकार का नुकसान नहीं हुआ, तो शायद इस तरह का प्रेशर डाल के वो कोशिश करें कि इसराइल डायरेक्टली अटैक ना करे। फिलहाल समय देख के बाद में जो है उनकी न्यूक्लियर फैसिलिटी को हमेशा टारगेट में रखते हैं इसराइल वाले कि ना बढ़ने दें, उस चीज को देखते हुए शायद कभी वो करें, लेकिन अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद ना करें, और ना करें तो अच्छा है पूरी दुनिया के लिए।
जनरल सिवाच, आपने नेतन्याहू की पॉपुलैरिटी को लेकर भी सवाल उठाए थे। वाकई एक समय पे बहुत पॉपुलर थे और अभी जैसे ही इस युद्ध की शुरुआत हुई तब दुनिया के सामने भी आया कि लोग उनके अपने उनसे उतने खुश नहीं हैं, कई भ्रष्टाचार के मामले परिवार के हैं, और इस होस्टेज क्राइसिस में भी जो पुराना इजराइल था उससे अलग, मतलब अभी तक वो वापस नहीं ले पाए हैं उन सभी लोगों को। ऐसे में इजराइल चुप तो नहीं बैठ सकता है, पर उसके लिए आपको सही समय क्या लग रहा है? इजराइल किस चीज का इंतजार करेगा यहां पर पलटवार के लिए?
हाँ बिल्कुल, देखो श्वेता, उसके पास चॉइस है ही नहीं कि वो रिटेलिएट ना करे। स्पेशली नेतन्याहू की पर्सनैलिटी देख के ऐसा लगता नहीं कि वो नहीं करेंगे। उनको पता है कि वो इतने पॉपुलर नहीं हैं इजराइल में अभी, और अभी उन्होंने रिटेलिएट नहीं किया तो इसका मतलब डिफीट मानी जाएगी और एक साइकोलॉजिकल डिफीट मानी जाएगी। आज तक किसी डायरेक्ट हमला नहीं किया इजराइल पे 40 साल में। अगर उन्होंने अटैक नहीं करते तो फिर ये न्यू नॉर्मल हो जाएगा। ऐसा न्यू नॉर्मल कभी भी इजराइल एक्सेप्ट नहीं कर सकता। अब क्वेश्चन आता है कि अगर उसने हमला करना है तो कब करना है और कहां करना है। हाँ, इसके अंदर कोई ना कोई आप ये सोच सकते हो कि इमीडिएटली हमला ना करे, कोई सोच समझ के करे, क्योंकि अमेरिका की भी सुननी पड़ेगी उसको। इसलिए सुननी पड़ेगी अमेरिका की क्योंकि हथियार जो ज्यादातर हैं वो अमेरिका दे रहा है और अमेरिका नहीं चाहता कि लड़ाई बढ़े, क्योंकि सच्चाई है कि जिस प्रकार से एनर्जी सिक्योरिटी के ऊपर इंपैक्ट होगा, ऑयल की जो रेट्स बढ़ेंगे, इकोनॉमी पहले डिगमगा रखी पूरे वर्ल्ड की, ईरान और इजराइल की लड़ाई अगर हो जाती है तो और डिगमगा जाएगी। तो ऐसे में कब करेगा, कहां करेगा, ये एक क्वेश्चन मार्क है, मगर करेगा जरूर। जब बात आती है क्या इजराइल हमास के साथ लड़ते वक्त और यहां पर लड़ाई करते दोनों इकट्ठे कर सकता है? देखो, हमास के साथ जो लड़ाई है उसमें स्टेलमेट आ गया है, उसको राफा पे अटैक करना है, उसको अभी इसलिए नहीं कर पा रहा, वहां कैजुअलिटी होती है। और जो होस्टेजेस की बात आती है तो ऐसा लगता है जो सौ के करीब होस्टेजेस हैं उनमें से काफी मर गए हैं, और वो अब इसी प्रकार से जो हमास है वो सच नहीं बोल रहा है, वो छुपा रहा है इस बात को। तो ये भी एक बहुत कॉज ऑफ कंसर्न है इजराइल के लिए कि जो होस्टेजेस की बात होती है वो लगता है कि काफी हद तक वो होस्टेजेस अभी जिंदा नहीं है, ये भी एक क्वेश्चन मार्क है। तो मुझे लगता है कि आज की जो सिचुएशन है काफी फ्लूइड है और ये सिचुएशन अगर संभाली नहीं गई तो आउट ऑफ कंट्रोल हो सकती है। और अमेरिका का रुख इसमें यही है कि ये लड़ाई फैले नहीं, और वो इनडायरेक्टली प्रेशर डालेंगे इजराइल पे कि आप अभी इमीडिएटली पलटवार नहीं करें, अगर पलटवार करेंगे तो फिर ईरान भी दोबारा कर सकता है, फिर इसका कोई अंत नहीं है, फिर ये लड़ाई फैलेगी।